कॉंग्रेस पार्टी के पदा दिकारी तूर्नामेंट में इतना दवाब डाल रहे हैं, स्कूल के एनूर फंक्शन में इतना दवाब डाल रहे हैं कि गुलाएंगे तहीं तो बदल देंगे मैं आपको सुना हूँ सीने स्केंडी स्कूल बकसयाट जिस स्कूल में मैंने शिक्षा ग्रेंड वहाँ पर सभी जो पीटे की जो मीटिंग हुई तो सारे उन सब लोगों ने कहा कि भई हम कुस्तानी बुदाई को बुलाना है एक फंक्शन में और हम गए ना नाम नहीं लेना चाह रहा हूं उनका उन्हें इसकादर दवाब डाला मैं आदे घंटे के लिए गया तीसरे दिन सारे स्कूल के टीचर ट्रांसपर कर तारे के सारे इतनी इजाज़त दे दी आप लोगों ने और अधेक्ष मोदे मैं क्यों कह रहा हूँ जो मुख्य मुथी ने जवाब दिया कि सरकारी दाइतों पर अगर कोई व्यक्ति नहीं है तो उसका नाम नहीं लगेगा ऐसे कहा नहीं क्या आप इसको एक्स्प्लेंड करेंगे इसका विप्राय क्या है और ये सरकारी दाइतों पर यानि के सरकारी पद पर किस चीज को आप किस तरस किस को मानते हैं एक तो इस बात को बड़ा स्पष्ट करें और दूसरी बात जो मैंने कहा कि शिरुवात जो है वो मुख्य मुंत्री जी को सौइम से कर दी पड़ेगा आपकी ही निवास पर जहाँ आप रहते वो मुख्य मंत्री के निवास है मैंने लोगों की बैठने के लिए वहां पर समवाद कक्ष बनाया वहां पर जहां लोगों को बैठ करके सुना जा सके मिला जा सके वहां उसकी ठोटी से एक प्लेट लगी थी कि इस समवाद कख्ष का इनोगरेशन नहीं शायद में इसको फंक्शनल इसनी तारीकों किया गया तिरोने वहां से वह भी अटा दी आपके ओकोबर में लिफ्ट लगाई और लिफ्ट वो मेरे लिए थुड़ी वा आज आपके लिए इस्तेमाल होगे कलाप नहीं होगे मुख्यमंत्री उसको क्लियर करेंगे उसको भी अटा दिया गया कि यहां कोई नाम नहीं होना चाहिए यह शुरूआत आप हमको संदेश दे रहे हैं बाखी लोगों को संदेश दे रहे हैं जब आप अपने वहम पर ही अपने वहां पर ही कर रहे हैं किस तरह से यह उचित नहीं है यह चुरूआत कहीं से करनी पड़ेगा तो इसलिए मुझे लगता कि स्वाइम से रुपादी तो मेरा इस बात के लिए क्या मुख्यमंत्री जी इस बात को सपर्ष्ट करेंगे माने माने मुख्यमंत्री जी कि इसके यह सिर्फ कहने से ने यह नीचे इसका कोवनिकेशन जाना चाहिए अधिकारियों को ने नीचे जो अधिकारियों को परकार से ठी enc Total स्वाब का। और दूसरे मैंने कहा कि ये सरकारी पद का अभी प्राय क्या है इसको स्पश्च करेंगे।